हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का FRIENDS@PREPARATION YouTube channel पर। इस चैनल पर बच्चों मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूँ एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Class4 की Rimjhim बुक से ये कहानी जिसका टाइटल आप देख रहे हो, पापा जब बच्चे थे। यानी कि इस कहानी के अंदर हम एक बच्चे के बारे में पढ़ेंगे और उस बच्चे के पापा के बारे में पढ़ेंगे। भाई बड़े ही मज़ेदार कहानी है बच्चों और बहुत मज़ा आप लोगों को भी आने वाला है। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहो और पूरी वीडियो देखना, तब पूरा मजा आएगा भाई। बीच में छोड़ के भागोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो लास्ट तक बने रहना और समझना इसे। ठीक है, बहुत मजा आएगा, एंजॉय करोगे, बोर नहीं होने दूंगा आप लोगों को मैं। ठीक है, ये मेरी गारंटी है। अच्छा, पहली बार वीडियो को देख रहे हो, चैनल पर नए हो तो FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही साथ बेल आइकन और प्रेस कर लो बच्चों, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, चलो फटाफट वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्त को भी, जो भी आपके अच्छे अच्छे दोस्त हैं, बेस्ट फ्रेंड हैं, उनको भी शेयर कर दो ये लिंक कि भाई सर ये क्लास ले रहे हैं, जल्दी से आ जाओ, ज्वाइन कर लो, ऐसा उनको मैसेज कर दो। ठीक है, चलो देखते हैं भाई कहानी क्या है। कहानी का नाम है पापा जब बच्चे थे। ठीक है, मैं पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि आप भी ज्वाइन करोगे और आपके साथ आपके जो दोस्त हैं वो सब भी ज्वाइन कर लेंगे मुझे। ठीक है, तो देखो क्या है बच्चों, तो जैसे इसमें बच्चों कहानी एक बच्चे के बारे में, और ये फोटो आप देख रहे हो एक बच्चे की कहानी है और बच्चे के बाद उसके पापा की भी कहानी इसके अंदर होने वाली है। तो मैं पढ़ना स्टार्ट करता हूँ। पापा जब छोटे थे, पापा जब छोटे थे, जिस तरह आप छोटे हो अभी, इसी तरह जब आपके पापा छोटे थे तब की ये कहानी है, इसलिए बोला जा रहा है पापा जब छोटे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता था कि बड़े होके तुम क्या बनना चाहते हो। जैसे भी आप लोग अभी छोटी क्लास में हो, स्कूल में अक्सर टीचर पूछ लेते हैं बड़े होके क्या बनना चाहते हो। कुछ बच्चे कहते हैं सर मैं पुलिस बनना चाहता हूँ, कुछ कहते हैं सर मैं मैं एरोप्लेन चलाऊंगा सर, बड़े होकर पायलट बनूंगा सर, कुछ कहते हैं सर मैं डॉक्टर बनूंगा सर, कुछ कहते हैं सर मैं साइंटिस्ट बनूंगा, कुछ कहते हैं सर मैं फुटबॉल प्लेयर बनूंगा, कुछ कहते हैं मैं क्रिकेट खेलूंगा। भाई अपना अपना है भाई, सबकी अपनी मर्जी। उसी तरह जो बच्चा है इसके पापा से भी पूछा जाता था अक्सर, यानी कि अक्सर का मतलब है हमेशा, ज्यादातर टाइम पूछा जाता था कि बड़े होके तुम क्या बनना चाहते हो। ठीक है, तो ये पूछा जाता था। पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था। अच्छा, ये बच्चा बता रहा है कि जो मेरे जो पापा थे उनके पास हमेशा आंसर रेडी होता था, आंसर यानी जवाब हमेशा तैयार रहता था। ठीक है, तैयार होता था। अब क्या है वो सुनो भाई, मगर उनका जवाब हर बार अलग अलग होता था। अच्छा, इसके पापा बड़े शरारती होंगे लगता है बचपन में, है ना, हर बार आंसर बताते थे लेकिन भाई हर बार अपना आंसर बदल देते थे, यानी कि पहले कुछ और बोलते थे फिर बाद में कुछ और बोलते होंगे। इस तरह से ये बच्चा बोल रहा है कि उनके पास जवाब तो होता था पर हर बार अलग अलग होता था। अच्छा भाई, चलो सुनते भाई। शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। क्या चौकीदार?
ये भी कोई बनना बनने की चीज है भाई। देखो भाई, अब इसके पापा को तो भाई चौकीदार बनने का मन था सबसे पहले, शुरू शुरू यानी कि जब पहले पहले कोई क्वेश्चन पूछता था, प्रश्न पूछता था कि बड़े होके क्या बनना चाहते हो, तो इसके पापा कहते थे चौकीदार बनना चाहता हूं। ठीक है भाई, अब आगे सुनते हैं। उन्हें यह सोचना बहुत अच्छा लगता था कि जब सारा शहर सोता है, चौकीदार जागता है। ओ, ये बात है, जब पूरी दुनिया, पूरा शहर, शहर टाउन सिटी जो भी है, सब लोग सोते थे, तो चौकीदार ही एक ऐसा इंसान है जो जागता है बच्चों। किस लिए? सबकी रखवाली करने के लिए। इसलिए भाई वो चौकीदार बनना चाहते थे, इसलिए इस बच्चे ने चौकीदार वाली ड्रेस भी पहन रखी है, कुछ ऐसा ही लग रहा है ना। हम्म, ये वजह थी भाई, पता लग गया हमें। अच्छा, शहर से याद आया भाई, आप लोग कौन कौन से शहर से इस वीडियो को देखते हो भाई, बताओ तो जरा मुझे। जैसे मैं, मेरा नाम कृष्णा है बच्चों, देखो नाम लिखा हुआ भी आता है, ये छोटी सी मेरी फोटो भी आपको दिखाई दे रही होगी, ठीक है। तो मेरा नाम कृष्णा है बच्चों, मैं आपको दिल्ली से पढ़ाता हूँ, ठीक है। मतलब मेरा शहर जो है दिल्ली होगा शहर, देश तो भाई सबका इंडिया भारत ही है हम लोगों का। शहर की बात करूँ बच्चों तो मेरा शहर क्या हो गया, दिल्ली हो गया। उसी तरह भाई आप लोग कौन से शहर से हो, जरूर कमेंट करके बताना मुझे, मैं इंतजार करूंगा भाई कि मेरे स्टूडेंट का भी मुझे पता लगे। तो बताया जा रहा है कि भाई उसके पापा चौकीदार इसलिए बनना चाहते थे कि सब पूरा शहर, यानी कि शहर में जितने लोग रहते हैं सब सोते रहते थे और चौकीदार जगता था भाई, ये कारण था। अच्छा, अब आगे बढ़ते भी आगे जानते हैं और क्या बात है। उन्हें यह सोचना भी अच्छा लगता था कि जब हर कोई सोया हुआ हो वह खूब शोर मचा सकते हैं। उन्हें पक्का यकीन था कि, कि बड़े होकर के वह चौकीदार ही बनेंगे। अच्छा भाई, असली बात पता लग गई कि उसके पापा शरारती थे भाई। अब सोचोगे सर शरारती तो लिखा नहीं है, आप कैसे बता रहे हो? देखो भाई, उनके पापा का कहना था, उन्हें यह उन्हें यह सोचना भी अच्छा लगता था कि जब हर कोई, मतलब जितने भी लोग हैं, सब सोया हुआ हो, वह खूब शोर मचा सकते हैं। जब सब शोर सो रहे हैं तो भी मजे करो, शोर मचाओ, कुछ भी करो, कोई बोलने वाला नहीं, कोई रोकने टोकने वाला नहीं। इसलिए भाई उसके पापा चौकीदार बनना चाहते थे। तो ये था कारण भाई, है ना। लेकिन एक दिन अपने चट चटकदार हरे ठेले को ठेले को लिए आइसक्रीम वाला आ गया। लो भाई, एक दिन क्या होता है कि भाई अभी तक तो उसके पापा चौकीदार बनना चाहते थे, लेकिन एक दिन क्या होता है, एक आइसक्रीम वाला आता है। कैसा आइसक्रीम वाला? चटकदार, चटकदार हरे, यानी कि बहुत चमकीला आइसक्रीम की गाड़ी लेकर के आता है ना, ठेला लेकर के। उस ठेले को लेकर के एक आइसक्रीम वाला आया। कौन आया बच्चों? ठेले वाला, जो ठेले के अंदर आइसक्रीम रख करके ले आया। को आइसक्रीम वाला आ गया। भाई वाह, पापा आइसक्रीम वाला बनेंगे। लो भाई, पहले तो चौकीदार बनने का सोचा था, अब उन्होंने डिसाइड किया आइसक्रीम वाला बनेंगे।
पहले क्या सोचा था? चौकीदार बनना चाहते थे। अब चौकीदार के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि हम चौकीदार नहीं बनेंगे, अब तो भाई आइसक्रीम वाला बनेंगे। क्यों? लो भाई वो भी पढ़ते हैं। वह ठेले को लेकर घूम भी सकते हैं और जितना मन चाहे उतनी आइसक्रीम भी खा सकते हैं। लो भाई, असली बात ये थी कि आइसक्रीम भी खा सकते हैं। तो पहले तो शोर मचा सकते थे खूब, पहले क्या कर सकते वो बहुत खूब शोर मचा सकते थे, इसलिए वो चौकीदार बनना चाहते थे। फिर बाद में आइसक्रीम वाला बनना चाहते थे भाई, और आइसक्रीम वाला बनने की वजह थी कि आइसक्रीम भी खा सकते थे और जितना चाहे उतनी आइसक्रीम खा सकते थे। पापा ने सोचा मैं एक आइसक्रीम वाला आइसक्रीम बेचूंगा। जो बच्चा है उसके पापा बोल रहे हैं कि पापा ने सोचा मैं एक आइसक्रीम बेचूंगा। क्या करूंगा? आइसक्रीम को बेचूंगा, तो एक खुद खाऊंगा, छोटे बच्चों को तो मैं मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूंगा। अच्छा भाई देख लो भाई, इसके पापा आइसक्रीम बेचेंगे भी और जो छोटे बच्चे हैं उनसे पैसे नहीं लेंगे, उन्हें तो मुफ्त, मुफ्त का मतलब है फ्री में, यानी कि बिना पैसे लिए, बिना किसी पैसे के छोटे बच्चों को आइसक्रीम दे दिया करेंगे, ये बोला जा रहा है। यानी कि सबसे पहले क्या करेंगे, खुद आइसक्रीम खाएंगे और आइसक्रीम को बेचेंगे भी, और भाई जो भी आइसक्रीम जो छोटे बच्चे आएंगे लेने उन्हें तो वे फ्री में ही दे देंगे, यानी कि उनसे कोई पैसा नहीं लेंगे। अच्छा, अब कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं भाई, अब कहानी में क्या हुआ उसे जानते हैं। जब पापा के माता पिता ने यह सुना कि वह आइसक्रीम बेचने वाला बनना चाहता है तो उन्हें बहुत हैरानी हुई। हैरानी यानी कि एकदम सरप्राइज हो गया, भाई ये क्या बोल रहा है, आइसक्रीम वाला बनना चाहता है, यानी कि आइसक्रीम बेचने वाला बनना चाहता है, ये तो कोई बात नहीं हुई, हम इसे पढ़ा लिखा रहे हैं क्या आइसक्रीम वाला बनने के लिए, मतलब माँ बाप को तो बुरा लगेगा ही। तो वैसे ही जो पापा है, पापा के मम्मी पापा, यानी कि उस बच्चे के दादा दादी की बात की जा रही है। पापा के मम्मी माता पिता का मतलब मम्मी पापा बोलो या माता पिता का मतलब है कि भाई उस बच्चे के दादा दादी को जब पता लगा कि भाई उसके पापा आइसक्रीम बेचने वाला बनना चाहते हैं तो उन्हें बहुत हैरानी हुई। उन्हें यह बात बहुत मजेदार लगी और वे खूब हंसे, लेकिन पापा इसी बात पर अड़े रहे कि वह यही काम करेंगे। अच्छा, उसके पापा मम्मी जो थे, यानी कि जो बच्चा है, बच्चे छोटा बच्चा, उसके जो दादा दादी थे वो भाई खूब हंसे। किस बात पे? कि भाई उस बच्चे के जो पापा हैं क्या बनना चाहते थे बचपन में, आइसक्रीम बेचने वाला बनने चाहते थे। तो उनके दादा दादी खूब हंसे और जोर जोर से हंसे भी। किस बात को लेकर के? अरे भाई इसी बात को लेकर के कि वो आइसक्रीम बेचने वाला बनना चाहते थे। लेकिन उसके पापा, सबको हैरानी भी हुई और सब बहुत मजेदार, मतलब उनके ये बात बहुत मजे लगी और खूब हंसे भी इस बात को लेकर के, ठीक है। लेकिन फिर भी उसके पापा, जैसे होता है ना बाकी बच्चे चिढ़ जाते हैं, बुरा लगता है, पर उसके पापा को बुरा नहीं लगा, बल्कि वो अड़े रहे, मतलब जिद पे आ गए कि भाई अब तो भाई, अब तो भाई मैं तो आइसक्रीम बेचने वाला ही बनूंगा।
और कुछ काम नहीं करूंगा। क्या काम करूंगा? आइसक्रीम बेचूंगा। ये उसके पापा ने सोच लिया, भाई ठान लिया मन में एकदम। हम्म, देखते हैं क्या होता है। फिर एक दिन रेलवे स्टेशन पर पापा ने एक अजीब आदमी को देखा। देखो भाई, सबसे पहले तो चौकीदार की बात हुई थी, फिर उसने आइसक्रीम बेचने वाला बनने की बात की थी। अब देखो भाई रेलवे स्टेशन पे क्या हो रहा है। एक दिन रेलवे स्टेशन पर पापा ने एक अजीब आदमी को देखा। यह आदमी इंजनों और डब्बों से खेल रहा था। क्या कर रहा था? जो इंजन होते हैं रेलगाड़ी के, जो इंजन होते हैं, उसके इंजन और डिब्बे जो होते हैं बच्चों, उससे खेल रहा था। लेकिन यह डिब्बे और इंजन खिलौने नहीं बल्कि असली थे। मतलब ये जो इंजन और डब्बे की बात की जा रही है ना बच्चे, रेलगाड़ी के, नकली वाले नहीं, असली वाले की बात की जा रही है। और उससे ये आदमी खेल रहा था। लेकिन यह डब्बे और इंजन कैसे थे? खिलौने नहीं थे भाई, बिल्कुल असली थे। मतलब नकली की बात नहीं की जा रही है, असली थे, असली। कभी वह प्लेटफॉर्म पर उछलकर आ जाता तो कभी डिब्बी के नीचे चला जाता। लो भाई, जिस आदमी की बात की जा रही थी, जो एक अजीब आदमी दिखा था। कैसा आदमी? एक अजीब आदमी दिखा था। वो क्या कर रहा था? कभी इंजन पे चला जाता, कभी डिब्बे पे चला जाता। तो उस आदमी के बारे में बोला जा रहा है, कभी वो प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म बच्चों जहां से हम लोग ट्रे, ट्रेन पकड़ते हैं, तो बोला जा रहा है कभी वो प्लेटफॉर्म पर उछल कर आ जाता तो कभी डिब्बे के नीचे चला जाता। मतलब लगता है कोई फुर्तीला आदमी होगा भाई, है ना, जल्दी जल्दी कुछ कुछ कर, करके दिखा रहा है। वह कोई बहुत अजीब और मजेदार खेल खेल रहा था। मतलब जिस आदमी की हम बात कर रहे हैं बच्चों, जिस अजीब आदमी की बात कर रहे हैं, वो कोई खेल खेल रहा था। और कैसा खेल? बहुत अजीब था खेल, खेल अजीब भी था और भाई मजा भी आ रहा था सबको देख करके। यानी कि ये बोल सकते हो अजीब और खेल जो था अजीब भी था, साथ के साथ मजेदार भी था। पापा ने पूछा यह कौन है? अब लो भाई, अब जब उसके पापा ने देखा इस आदमी को तो भाई अब पता तो करना पड़ेगा ना भी ये आदमी है कौन। हम्म, उन्हें बताया गया यह शटिंग, शटिंग करने वाला, जो स्टंग, स्टंट मारते हैं ना, स्टंट, स्टंट मारते हैं बच्चों, तो आप ये कह सकते हो स्टंट मारने वाला जो आदमी होता है उसका सटिंग करने वाला आदमी है। आपको ये सटिंग क्या होता है भाई, है ना, सटिंग क्या होता है? या फिर आप स्टंट, जो इंग्लिश में बोलते हैं ना स्टंट, स्टंट मैन होता है बच्चों, स्टंट मारने वाला, उसी को स्टटिंग कहते हैं भाई। अब उसके पापा ने पूछा ये सटिंग किसे कहते हैं भाई? जो स्टंट की बात की जा रही है, जो की जा रही है स्टंटिंग किसे कहते हैं? पापा ने पूछ लिया। अब उसके जो पापा थे, अब वो जानना चाह रहे थे भाई ये आदमी है कौन और ये क्या अजीब अजीब खेल खेल रहा है। भाई होता है ना जानने की मन करता है, तो वैसे उसके पापा का जानने का मन किया।
तो जब रेलगाड़ी अपनी यात्रा पूरी कर लेती है तो उसे अगली यात्रा के लिए तैयार करना होता है। क्या करना होता है? तैयार करना होता है। तो बच्चों ठीक है भाई, रेलगाड़ी की साफ सफाई की जाती है, इंजन को घुमाकर इंजन पानी भरा जाता है। ईंधन, ईंधन यानी कि जो पेट्रोल डीजल जिससे भी ट्रेन चल रही है भाई, उसको ईंधन बोलते हैं बच्चों, ठीक है। मतलब जिस, जैसे मान लो कोयले से अगर गाड़ी चल रही है तो कोयला उसका ईंधन हो गया, अगर बिजली से चल रही है तो भाई बिजली तो तार में हो गया भाई, उसमें तो सेटिंग चेक करनी होती है उसकी बस। अगर भाई कुछ और जो भी चीज से ट्रेन चल रही है बच्चों, उसके बारे में चेक करते हैं। कहने का मतलब ये, ईंधन पानी आदि वगैरह वगैरह जो सामान होते हैं उसको वो भरा जाता है जब ट्रेन कहीं प्लेटफॉर्म पर रुक जाती है। इसे क्या बोला जाता है? इसे सेटिंग कहते हैं। अभी सेटिंग क्या होता है इसके बारे में पापा को बताया गया, ठीक है। अच्छा अब सुनो, जब बस पापा को पता चला ही कि क्या बनेंगे, क्या बनेंगे, वह तो रेलगाड़ी के डिब्बे की सेटिंग करेंगे। क्या करेंगे? सेटिंग, सेटिंग होना चाहिए बच्चों। क्या करेंगे कि वो अब क्या करेंगे, अब वो ना भाई आइसक्रीम वाला बनना चाहते हैं, अब ना वो चौकीदार बनना चाहते हैं, अब तो वो सेटिंग करेंगे। जो सेटिंग होता है ना, सेटिंग करना होता है, सेटिंग करेंगे। अच्छा, इससे भी ज्यादा मजेदार और क्या हो सकता है? जाहिर है कि कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। जब पापा ने कहा कि वह सेटिंग करने वाला बनेंगे तो अच्छा, अब पहले तो भाई उन्होंने अड़ गए थे बात पे कि भाई मैं तो आइसक्रीम बेचने वाला ही बनूंगा, लेकिन भाई अब उसने जो अपना जो बड़े होके जो बनने का जो सोच रखा था उसे चेंज कर दिया। अब तो वो रेलगाड़ी की, रेलगाड़ी के जो डिब्बे होते हैं, ठीक है, यानी कोचेस जिसे हम बोलते हैं बच्चों, ठीक है, उसमें क्या करेंगे, सेटिंग करेंगे, ठीक है। इससे भी ज्यादा मजेदार क्या हो सकता है भाई? जाहिर है कि कुछ भी नहीं। अच्छा, उसके पापा ने सोचा कि भाई सबसे ज्यादा मजेदार जो भाई यही काम है, क्या? सेटिंग करने का। सेटिंग करने का जो काम है बच्चों, ये सबसे मजेदार काम है, इससे ज्यादा मजेदार कुछ और नहीं हो सकता, ऐसा उसके पापा ने सोच लिया भाई। जब पापा ने कहा कि वह सेटिंग करने वाला बनेंगे तो किसी ने उनसे पूछा। अच्छा, जब उसके पापा ने बोला कि भाई अब तो मैं सेटिंग करने वाला आदमी बनूंगा भाई, तो किसी ने उनसे पूछा, पता है क्या, चलो पढ़ते हैं भाई, अब नई बात आएगी। पहले तो बोलते हैं चौकीदार बनूंगा, फिर बोलते हैं आइसक्रीम वाला बनूंगा, लो भाई अब कुछ और सोच रहे हैं। हम्म, तो पूछा, मगर तुम तो कहते थे कि तुम आइसक्रीम बेचने वाला काम करोगे। किसी ने बोला कि मगर तुम तो कहते थे कि तुम आइसक्रीम बेचने वाला काम करोगे, अब आइसक्रीम बेचने के काम का क्या होगा? क्या पूछा किसी ने कि पहले तो उसने बोला था कि मैं आइसक्रीम बेचने वाला बनूंगा, लेकिन अब क्या बोल रहे हैं? अब एक आदमी ने पूछा उनसे, किसी ने पूछा उनसे, मगर तुम तो कहते थे कि तुम आइसक्रीम बेचने का काम करोगे, अब आइसक्रीम बेचने का काम का क्या होगा? यानी कि आइसक्रीम कौन बेचेगा बच्चों, अब ये बताओ, है ना कमाल की बात। पहले तो बोल दिया कि आइसक्रीम बेचने वाला बनूंगा, बच्चों को फ्री में आइसक्रीम दूंगा, मुफ्त में दूंगा आइसक्रीम। लेकिन अब तो उन्होंने अपना डिसीजन ही चेंज कर दिया, निर्णय ही बदल दिया कि अब तो ये नहीं करूंगा, अब क्या करूंगा कि भाई ट्रेन के जो डब्बे होते हैं, रेलगाड़ी के जो डब्बे होते हैं, उसकी सेटिंग करूंगा। लो भाई, ये सचमुच समस्या थी। पापा ने सेटिंग करने वाला बनने की सोच ली थी बस। अब जो उसके पापा थे उन्होंने क्या सोच लिया था कि अब मैं सेटिंग करने वाला ही बनूंगा, बस अब डिसीजन फाइनल हो गया भाई, अब तो सोच ही लिया। मगर आइसक्रीम बेचने का चटक चटकदार हरा ठेला भी वे नहीं गंवाना चाहते थे। अच्छा, उनके पापा के दिमाग में अब दो बातें आई भी। पहले तो ये कि वो सेटिंग करने वाला जो आदमी, सेटिंग करने वाला जो बनना था वो भी बनना चाहते थे। साथ ही साथ उनके दिमाग में ये भी आया कि आइसक्रीम बेचने का जो उन्होंने सोचा था ना कि आइसक्रीम बेचने का जो चटकदार हरा ठेला, यानी कि जो चमकीला सा जो ठेला था जिसमें रंग बिरंगे अच्छे से पेंट किया हुआ होगा, आइसक्रीम बेचने के लिए जो एक आदमी आया था, उनको देख करके जो उन्होंने सोचा कि मैं आइसक्रीम बेचने वाला बनूंगा, वो भी उनके दिमाग में चल रहा होगा भाई। इसलिए वह नहीं गंवाना चाहते थे, यानी कि वो ये नहीं चाहते थे कि मैं आइसक्रीम बेचना बंद करूं, वो चाहते कि मैं आइसक्रीम भी बेचने वाला बनूं और भाई ये फिर, लेकिन अब देखते हैं सोचते हैं क्या, आखिर उन्होंने रास्ता निकाल लिया। अच्छा, पहले तो सोचा भाई कि मैं आइसक्रीम बेचने वाला बनूंगा, लेकिन उन्होंने थोड़ा सा निर्णय बदल दिया बच्चों, लेकिन फिर बाद में उन्होंने रास्ता निकाल लिया। अब रास्ता निकाल लिया का मतलब है कि उन्होंने कोई ना कोई समाधान कर लिया होगा, कोई ना इस प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकाल लिया होगा कि मैं बड़ा होके क्या बनना चाहता हूं। चलो जानते हैं। पापा ने जवाब दिया, मैं सेटिंग करने वाला और आइसक्रीम बेचने वाला दोनों बनूंगा। नहीं, सेटिंग करने वाला भी और साथ के साथ आइसक्रीम बेचने वाला दोनों बनूंगा, यानी कि दोनों चीज करेंगे काम। सेटिंग, रेलगाड़ी के डब्बे को सेट, सेटिंग करने वाला काम भी करेंगे और साथ के साथ आइसक्रीम बेचने का काम भी, दोनों काम करेंगे भाई। ऐसा उसके पापा ने जवाब कि मैं अब दोनों ही काम करूंगा। अच्छा, अब आगे सुनो क्या होता है। सबको बहुत अचंभा हुआ। अचंभा यानी कि बहुत ज्यादा आश्चर्य हुआ, बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गए सब लोग कि भाई ये क्या बोल रहा है यार, कभी तो कहता है मैं चौकीदार बनूंगा, कभी कहते हैं कि भाई चौकीदार नहीं मैं तो आइसक्रीम बेचने वाला बनूंगा, अब तो ये सेटिंग बनने वाला, ये सेटिंग करने वाला काम करूंगा। ठीक है, इन्होंने ये डिसाइड कर लिया। अब अब सुनो भी, अब आगे क्या बोलते हैं। सबको बहुत अचंभा हुआ। उन्होंने पूछा, तुम दोनों काम एक साथ कैसे करोगे? यानी कि आइसक्रीम वाला भी और साथ के साथ सेटिंग करने वाला भी, दोनों काम एक साथ कैसे करोगे? सबने पूछ लिया भाई। तो सुनो भाई, अब पापा क्या जवाब देते हैं। पापा ने कहा, इसमें क्या मुश्किल है, इसमें क्या मुश्किल है? आइसक्रीम मैं सुबह बेच बेचा करूंगा। जो आइसक्रीम बेचने का काम है वो कब करेंगे? सुबह करेंगे भाई। यानी कि वो बोल रहे हैं आइसक्रीम मैं सुबह बेचा करूंगा। कुछ देर आइसक्रीम बेचने के बाद मैं स्टेशन, जो स्टेशन है रेलगाड़ी का जो स्टेशन होता है बच्चों, स्टेशन चला जाया करूंगा। यानी कि पहले तो क्या करेंगे कि पहले तो भाई वो जो आइसक्रीम बेचने वाला जो काम सोचा हुआ है बच्चों, पहले तो वो आइसक्रीम बेच लेंगे, ठीक है भाई। उसके बाद वो स्टेशन चले जाएंगे। कहाँ जाएंगे बच्चों? स्टेशन। बाद में वो स्टेशन चले जाएंगे। वहां मैं कुछ डिब्बों की सेटिंग सेटिंग करूंगा और फिर आकर के आइसक्रीम और बेच बेचाऊंगा। यानी कि पहले तो सुबह आइसक्रीम बेचेंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, डब्बों डब्बों की सेटिंग कर देंगे और फिर दोबारा आकर के वो क्या करेंगे, आइसक्रीम को बेचाऊंगा। यानी कि पहले आइसक्रीम बेचेंगे, फिर उसका रेलगाड़ी के डब्बों की सेटिंग करेंगे, उसके बाद भी वो फिर से आइसक्रीम को दोबारा बेचेंगे। है ना कमाल की बात। इसके बाद मैं फिर स्टेशन चला जाऊंगा, कुछ डब्बों की सेटिंग कर लूंगा। अच्छा लो भाई, अब फिर से वो क्या करेंगे, सेटिंग कर लेंगे। अच्छा, इसके बाद जाकर फिर कुछ आइसक्रीम और बेच लूंगा। लो भाई, उसके बाद आइसक्रीम, कहने का मतलब ये है एक बार आइसक्रीम बेचेंगे, एक बार सेटिंग करेंगे, फिर एक बार आइसक्रीम बेचेंगे, फिर रेलगाड़ी के डब्बों की सेटिंग सेटिंग करेंगे। इस तरह से वो काम करेंगे। इसमें ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। अच्छा, अब आगे क्या बोल रहे हैं, इसमें ज्यादा मुश्किल नहीं होगी क्योंकि अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूंगा। ओ समझे भाई बात, क्या बोल रहे हैं कि जो ठेला बच्चे, जो आइसक्रीम का जो ठेला है उसे मैं स्टेशन के पास खड़ा करूंगा। यानी कि स्टेशन के अंदर गए तो भाई रेल, वो रेल रेलगाड़ी के जो डब्बे हैं बच्चों उसकी सेटिंग कर लेंगे। अच्छा, और जब बाहर आएंगे तो भाई आइसक्रीम बेच लेंगे। तो आइसक्रीम के जो ठेला है उसे ज़्यादा दूर नहीं खड़ा करेंगे भाई, स्टेशन के पास में रखेंगे ताकि दोनों काम कर पाएंगे। और इसलिए गाड़ियों के गाड़ियों के लिए मुझे ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा। अच्छा भाई, ज़्यादा जब स्टेशन के पास में रहेंगे तो भी गाड़ियों के लिए उन्हें ज़्यादा दूर भी नहीं जाना पड़ेगा, पास पास में दोनों रहेगा तो काम करना भी आसान हो जाएगा, ऐसा उसके पापा बोल रहे हैं। देख लो भाई, अब उसके बच्चे के जो पापा हैं वो बचपन में क्या क्या करते थे, क्या क्या सोचते थे, वो सारी कहानी बताई जा रही है। यानी कि जब पापा बच्चे थे तो वो क्या सोचते थे उसके बारे में आपको बताया जा रहा है। अच्छा, सब लोग फिर हंस पड़े। अब जितने लोग थे, जब उन्होंने जाना कि ये तो अजीब अजीब बातें कर रहा है, कह रहा है कभी मैं स्टेशन पे काम करूंगा, कभी मैं ये करूंगा, कभी वो करूंगा, तो जितने लोग बड़े बड़े लोग थे सब हंस पड़े। क्यों? ये बच्चा बात ही ऐसा कर रहा है, अजीब अजीब बातें कर रहा है। तो सब लोग क्या करें, हंस पड़े। अब भाई जब हंस पड़े तो हो सकता है भाई इसके पापा को बुरी लग गई होगी बात, है ना। चलो पढ़ते हैं, जानते हैं क्या होता है आगे।
सब लोग फिर हंस पड़े। पापा गुस्से में आकर बोले, जो पापा थे उस बच्चे के जो पापा, यानी कि जब उसके पापा छोटे थे तब उनको गुस्सा आ गया सुन के। किस बात पे? सब लोग हंस पड़े ना भाई, सब लोग हंस पड़े थे, इस वजह से उनको गुस्सा आ गया। अब बोले, अगर तुम मेरी हंसी उड़ाओगे तो मैं साथ में चौकीदार भी बन जाऊंगा। ओ लोए भाई, अब तो कमाल ही हो गया। कैसे? अब तो कह रहे हैं मैं चौकीदार भी बन जाऊंगा, यानी कि तीन तीन काम करेंगे भाई। आखिर रात में करने के लिए तो होता है कि होता ही क्या है? अच्छा, इसका मतलब ये हुआ दिन में तो भाई ये रेल रेलगाड़ी के डब्बों की सेटिंग और आइसक्रीम बेचेंगे, और रात में चौकीदार बन जाएंगे भाई, क्योंकि रात में तो कोई काम होता ही नहीं करने के लिए। रात में एक काम क्या होता है बच्चों? रात में तो भाई एक ही काम होता है। क्या? अरे भाई चौकीदार का काम होता है भाई, चौकीदारी करना। तो कह रहे रात में तो मैं ये काम आराम से कर सकता हूँ, है ना, कुछ और काम तो होता ही नहीं है, इसलिए वो ऐसा बोल रहे हैं। हम्म, अब आगे सुनते हैं। सभी कुछ तय हो गया, लेकिन एक दिन पापा को वायुयान चालक यानी कि पायलट, वायुयान का मतलब एरोप्लेन होता है, चालक यानी कि उसका पायलट की बात की जा रही है। यानी कि कहने का मतलब है कि एक दिन एक दिन पापा को वायुयान चालक यानी पायलट बनने की सूझी। क्या बनने की सूझी बच्चों? पायलट बनने की। लो भाई, अब तो एक नई चीज आ गई उनके पास। क्या? वायुयान चालक यानी कि पायलट बनने की सूझी। सूझी यानी कि उनके दिमाग में ये बात आई, ठीक है। इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची। अभिनेता यानी कि एक्टर, यानी अमिताभ बच्चन है, एक्टर है ना भाई। अब कहोगे सर ये अमिताभ बच्चन इतने पुराने की बात कर रहे हो, ठीक है भाई, मैं अपने फेवरेट की बता देता हूँ, अक्षय कुमार, है ना। तो फिर उन्होंने सोचा कि भाई मैं अभिनेता बनूंगा यानी कि एक्टर बनूंगा, बनने की सोची। इसके अलावा वह जहाजी भी बनना चाहते थे। लो भाई, अब नई चीज क्या सोची उन्होंने, जहाजी यानी जो पानी के जहाज जो चलाते हैं उनकी बात की जा रही है कि जहाजी भी बनना चाहते थे। कम से कम वे चरवाहा बनकर लाठी हिलाते हुए गांव गांव के पीछे घूमते हुए अपने दिन बिताना तो चाहते ही थे। और ले भाई, और इसके साथ साथ वो चरवाहा, चरवाहा बच्चों वो होते हैं जो छोटे छोटे जो जानवर होते हैं, जो पालतू जानवर होते हैं, उनको चराने के लिए जो जाता है उनको चरवाहा कहते हैं। जो गाय वगैरह, गाय भैंस बकरी जो भी पालतू जानवर है उनके पीछे पीछे घूमते हैं और उनको घास वगैरह खिलाने चराने के लिए जाते हैं। तो उसके पापा के दिमाग में भी ये बात भी आई कि कम से कम वो चरवाहा बनकर लाठी हिलाते हुए गांव के पीछे, गाँव गाँव गायें होते हैं ना, जो गायें, गांव के पीछे घूमते हुए अपना दिन बिताना तो चाहते ही थे। यानी कहने का मतलब ये है कि वो चरवाहा भी बनना चाहते थे भाई। पहले चौकीदार, फिर आइसक्रीम वाला, फिर रेलवे स्टेशन पर सेटिंग करने वाला, फिर उसके बाद भी फिर उन्होंने सोचा भी पायलट यानी कि वायुयान चालक पायलट बनना चाहते थे, फिर अभिनेता यानी हीरो बनना चाहते थे, उसके बाद जहाजी बनना चाहते थे, और फिर बाद में भी क्या बोल रहे हैं, चरवाहा बनना चाहते थे। लो भाई, इतने सारे शौक पाल रखे भाई, इतनी सारी चीजें बनना चाहते थे इसके पापा, है ना, इस बच्चे के पापा कमाल के। हम्म अच्छा बच्चों, अब थोड़ा और आगे देखते हैं भाई अगले पेज पे क्या होता है। अंत में एक दिन उन्होंने तय किया कि वह असल में जो बनना चाहते हैं वह है कुत्ता। आई, ये क्या बोल रहे हैं भाई, कुत्ता बनना चाहते हैं? कुत्ता यानी जानवर, जानवर बनना चाहते हैं। <laughs> लो भाई सुनो, असल में वो कुत्ता बनना चाहते हैं। क्यों भाई सुनो, उस दिन भर, उस दिन वह दिन भर चारों हाथ पैर इधर उधर भागते हुए अजनबियों को भौंकते रहे। मतलब अजनबियों का मतलब होता है जो जो जान पहचान के नहीं होते, अनजान लोग होते हैं, उनके ऊपर वो क्या करते रहे, भौंकते रहे, भौं भौं करते रहे। क्योंकि भाई अब उन्होंने क्या सोचा है, कुत्ता बनने का सोच रखा है। एक बूढ़ी महिला ने उनके सर, सर को सहलाना चाहा तो पापा ने उन्हें काटने की कोशिश की। लो भाई, अब जैसे सहलाना, जैसे सर पे हाथ रख के नहीं फेरते बच्चों, उसे कहते हैं सर को सहलाना। तो एक बूढ़ी महिला थी, कोई लेडी थी, दादी अम्मा टाइप की बोल सकते हो, कि भी उन्होंने उसके सर पे सहलाना चाहा हाथ, तो उन्होंने क्या करी, काटने की कोशिश करी भी, जैसे कुत्ते काटने की कोशिश करते हैं, भौं भौं करते हैं फिर काट लेते हैं। तो वैसे ही उसके पापा जब छोटे थे, बच्चे थे, तब उन्होंने काटने की भी कोशिश करी। पापा ने भौंकना तो बड़ी अच्छी तरह से सीख लिया, लेकिन बहुत कोशिश करने, करने पर भी वह अपने पैर से कान के, कान के पीछे खुजाना नहीं सीख पाए। अच्छा भाई, भौंकना तो सीख लिया भाई, भौं भौं करना तो सीख लिया, लेकिन भाई जो कुत्ता होता है बच्चे, जो डॉगी होता है, कुत्ता होता है, वो क्या करता है, जो अपने कान के पास जो खुजली करता है वो किससे करता है, वो पैर से करता है बच्चों। किससे करता है, पैर से करता है। यानी कि वो अपने पैर से कान के पीछे खुजलाता है। लेकिन उसके पापा ये नहीं सीख पाए बच्चों, क्योंकि भाई कुत्ते की ये <laughs> एक तरह से कह सकते हैं गुण है भाई कि कुत्ता ये ये काम कर सकता है, लेकिन उस बच्चे के पापा ये तो सीख ही नहीं पाए। उन्होंने सोचा कि अगर वह बाहर जाकर अपने पालतू कुत्ते के साथ बैठ जाए तो शायद वह कान के पीछे खुजाना ज्यादा जल्दी सीख पाएंगे। यानी कि उसके पापा जो थे बच्चों, उसके एक पेट डॉग यानी कि पालतू जानवर था, और अगर उसके साथ वो रहेंगे, बैठेंगे, तो उन्होंने सोचा कि भाई पालतू जो कुत्ते हैं उनके साथ बैठ जाएं तो शायद वो भी सीख जाएं। हम्म, अब उन्होंने सोचा कि भाई अगर जल्दी सीखना है तो भी पालतू कुत्ते के पास, पालतू जानवर के पास जाना पड़ेगा भाई, ऐसा उनके पापा ने सोच लिया। और फिर क्या होता है सुनो भाई, तो शायद वो कान के पीछे खुजाना जल्दी सीख जाएंगे।
पापा कुत्ते के पास जाकर बैठ गए। उसी वक्त, वक्त यानी टाइम, समय, उसी समय या उसी वक्त एक अजनबी फौजी अक्सर उधर से निकला। अफसर, अक्सर नहीं अफसर, अफसर यानी जो ऑफिसर होते हैं बच्चे, उनको बोला जा रहा है कि भाई एक जो फौजी ऑफिसर था वो उधर से निकला। वह खड़ा होकर कुत्ते को, जो मतलब जो कह सकते हो कि वो जो बच्चा था उसके पापा जब छोटे थे तब उन्होंने सोचा कि भाई मैं तो भाई कुत्ता बनूंगा। तो भाई उन्होंने सोचा मुझे तो भौंकना आ गया, सब कुछ आ गया, बस एक ही काम बाकी है भाई जो मैं नहीं सीख पाया हूँ, कान के पीछे खुजलाना, किससे, पैरों से खुजलाना, ये काम तो मैं अभी सीखा नहीं हूँ। अब जब मैं ये काम सीख जाऊंगा तो भाई मैं सही में कुत्ता बन सकता हूँ, ठीक है। इसलिए उन्होंने सोचा कि भाई मैं अपने पालतू कुत्ते के पास बैठ जाता हूँ ताकि मैं जल्दी सीख जाऊं। तो उसी दिन उसी टाइम की बात है, इसलिए बोला जा रहा है उसी वक्त एक अजनबी फौजी अफसर उधर से निकले। वह खड़ा होकर पापा को देखने लगा। वह उन्हें कुछ देर तक देखता रहा और फिर उनसे पूछा, ये तुम क्या कर रहे हो? जो फौजी थे, फौजी ने क्या पूछा, ये तुम क्या कर रहे हो, मतलब जानवर क्यों बन रहे हो भाई, इंसान हो, इंसान की तरह रहो, ये जानवर की तरह क्यों कर रहे हो, ये पूछा होगा। तो पापा ने जवाब दिया, मैं कुत्ता बनना सीख रहा हूं। क्या कर रहे हैं? मैं <laughs> कुत्ता बनना सीख रहा हूं। मैं कुत्ता ही बनना कोई सीखता है क्या? लेकिन उनके पापा तो भाई जब छोटे थे तो उन्होंने यही जवाब दिया। देखो इस फौजी की बात की जा रही है बच्चों, ठीक है। क्या बोला उन्होंने? मैं कुत्ता बनना सीख रहा हूं। तब फौजी ने कहा, तुम कुत्ता बनना क्यों चाहते हो? फौजी ने क्या पूछा, तुम कुत्ता बनना क्यों चाहते हो? तो पापा ने कहा, क्योंकि मैं काफी दिन तक इंसान बनकर रह चुका हूं। अच्छा भाई, बहुत दिन हो गए, बहुत दिनों से मैं क्या हूं, इंसान बन के रहा हूं, तो अब मेरा मन क्या है, कुत्ता बनने का भाई, क्योंकि इंसान तो बहुत दिनों से बन के रह चुके हैं, अब कुत्ता बन के देखना चाहते हैं कि भी कितना मजा आता है, तो इसलिए उन्होंने ऐसा जवाब दे दिया। तो अफसर ने कहा, बात तो सही है, मतलब अफसर ने क्या बोला, बात तो सही है, पर क्या तुम जानते भी हो कि इंसान किसे कहते हैं? अच्छा, उसके बाद जो अफसर, ये जो फोटो देख रहे हो बच्चों, ये ये फौजी ऑफिसर हैं, ठीक है। तो वो कह रहे हैं तुम जानते भी हो इंसान कहते किसको हैं? उस बच्चे से पूछ लिया उन्होंने। तो अफसर ने कहा, क्या बोला बच्चों, उन्होंने कहा तुम जानते भी हो कि इंसान किसे कहते हैं? तो पापा ने पूछा, मुझे तो नहीं पता, आप ही बता दीजिए। क्या बोला कि मुझे तो नहीं पता, आप ही बता दीजिए भाई, कि भाई किसके बारे में, कि भाई इंसान किसको बोलते हैं बच्चों, इसके बारे में बोला आप ही मुझे बता दीजिए। तो अफसर ने कहा, इसके बारे में तुम अपने आप सोचो। अच्छा, जो ये ऑफिसर दिख रहे हो ना, फौजी ऑफिसर, उन्होंने बोला भाई मैं तो नहीं बता रहा भाई, तुम अपने आप ही सोचो भाई क्या होता है इंसान, ठीक है, मैं नहीं बता रहा। ऐसा ये ऑफिसर ने बोल दिया कि भाई तुम अपने आप सोचो भाई। हम्म, बात तो अलग ही हो गई भाई। अब देखते क्या होता है। अफसर वहां से चला गया, वह ना तो हंसा और ना मुस्कुराया। पापा सोचने लगे वे सोचते ही रहे कि अफसर ने उन्हें कोई, अब जो ये बच्चा है जो देख रहे हो बच्चों इस फोटो में, ये उस बच्चे के पापा हैं जब वो छोटे थे, और ये फौजी ऑफिसर है, ठीक है, जो उनसे बोलते हैं कि भाई तुम्हें मालूम भी है कि इंसान क्या होते हैं। तो भाई उस, उसके पापा ने जब छोटे थे, बच्चे थे, तो उन्होंने कहा मुझे तो नहीं पता भाई, आप ही बता दो भाई क्या होते हैं। तो फिर ये जो पुलिस ऑफिसर, फौजी ऑफिसर है, वो कहते हैं कि पहले तो भाई तुम सोचो, खुद ही सोचो, मैं तो नहीं बताऊंगा, तुम खुद ही सोचो। और वो बिना हंसे, हंसे भी नहीं उस बच्चे के ऊपर और मुस्कुराया भी नहीं, और वहां से चले गए। तो भाई जो बच्चा था वो सोचने लग गया, अफसर ने उन्हें कोई जो बात कही होगी उन्हें वो बच्चे को समझ में नहीं आई, तो बात भी नहीं समझाई थी, पर अचानक ही यह बात पापा की समझ में आ गई। अच्छा, अब जो ऑफिसर थे यानी कि जो फौजी अफसर थे, उन्होंने, उन्होंने तो भाई समझाया नहीं उसे कि भाई इंसान होते क्या है, इंसान के बारे में कुछ बताया भी नहीं, और वो वहां से चले गए। ठीक है, बस ये बोला तुम खुद ही सोचो भाई, मैं तो नहीं समझा रहा। तो बात भी नहीं समझाई थी, पर अचानक ही वह जो मतलब जो वो जो फौजी ऑफिसर था बच्चे, ये बात पापा के समझ में आ गई कि वो क्या बताना चाह रहे थे भाई, कि वह रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल, बदल सकते। क्या समझे, समझ में आई उनको कि रोज रोज यानी कि डेली की बात की जा रही है कि रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल सकते हैं। अगली बार जब उनसे यही सवाल पूछा गया तो उन्हें अफसर की याद आ गई और उन्होंने कहा मैं इंसान बनना चाहता हूं। क्या बनना चाहता हूं? मैं इंसान बनना चाहता हूं। देखो भाई, चौकीदार हो गया, आइसक्रीम वाला हो गया, आ, सिटिंग करने वाला हो गया, फिर उसके बाद भाई अभिनेता हो गया, अभिनेता के बाद भाई कुत्ता बनने का भी सोच लिया इसने। तो भाई फौजी क्या कहते हैं उनको, फौजी ऑफिसर, कि भाई इंसान बने हुए तुम्हें बहुत दिन हो गए, मानता हूं मैं तुम्हारी बात, लेकिन तुम्हें इंसान क्या होते हैं इसके बारे में पता भी है? तो बच्चा कहता है भाई मुझे बता दो आप। तो भाई बताते हैं कि भाई तुम खुद ही सोचो। तब उनको समझ में आता है कि भाई मैं रोज रोज जो अपना इरादा जो सोचता हूँ ना कि मैं ये बनूंगा, बड़ा होके वो बनूंगा, इसको रोज रोज नहीं बदल सकते, यानी कि अपना इरादा नहीं बदल सकते। फिर उन्होंने भाई फाइनल डिसाइड कर लिया, मैं इंसान बनना चाहता हूँ। क्या बनना चाहता हूँ? इंसान बनना चाहता हूँ। इस बार कोई भी नहीं हंसा और पापा समझ गए कि यही सबसे अच्छा जवाब है। मतलब पापा ने क्या सोचा है कि इंसान बनना जो है ये सबसे अच्छा जवाब है, इसलिए कोई हंसा भी नहीं मेरे ऊपर। आज भी वह यही समझते हैं कि पहली बात तो यह है कि हमें अच्छा इंसान बनना चाहिए। क्या बनना चाहिए बच्चों? अच्छा इंसान बनना चाहिए। मतलब बाकी चीज तो बाद में बनेंगे भाई, भाई डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, जो भी आपका मन करे, लेकिन सबसे पहले क्या बनना चाहिए बच्चों? सबसे पहले हमें अच्छा इंसान बनना चाहिए। तो जिस बच्चे की कहानी बता रहा था मैं, उस बच्चे के पापा की फोटो भाई देख लो, वो ये रहे, और वो बैठ के सोच रहे हैं भाई अब तो मैं इंसान बनूंगा।
क्या बनूंगा? इंसान बनूंगा। है ना मजेदार कहानी? यानी कि कुछ भी बनने से पहले सबसे पहले हमें क्या बनना चाहिए बच्चों? एक अच्छा इंसान बनना चाहिए, तब तो बाकी चीज तो हम अपने आप बाद में बनी जाएंगे भाई, है कि नहीं? तो ये थी भाई कहानी कि पापा जब बच्चे थे, ठीक है। तो भी अब मुझे कमेंट करके बताओ भी आपको ये कहानी कैसी लगी, मजा आया या नहीं आया, पहली बात तो ये। अच्छा, उसके बाद एक प्रश्न देता हूं, मतलब क्वेश्चन जो आपको कमेंट करके बताना है अपने नाम के साथ कि आपके पापा जब बच्चे थे वो क्या बनना चाहते थे। दोबारा बोलो, आपके पापा जब बच्चे थे, छोटे थे, तो वो क्या बनना चाहते थे? जरा पूछ कर, अपने पापा से पूछ कर कमेंट करके बताओ मुझे कि भी वो क्या बनना चाहते थे, ठीक है बच्चों। चलो मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा और मैं रिप्लाई करूंगा भाई सबके, ठीक है। तो फटाफट रिप्लाई करना, मुझे बताना, ठीक है। मैं वेट करूंगा आपके कमेंट का, अपना नाम भी लिखना, ठीक है बच्चों। चलो फिर बाय, आज के लिए इतना ही है। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है बच्चों, FRIENDS@PREPARATION YouTube channel पर। और हाँ भाई, इस पार्ट के जो कहानी के जो प्रश्न उत्तर है बच्चों, इसका जो सेकंड पार्ट लाऊंगा, यानी कि भाग दो लेके आऊंगा बच्चों, पापा जब बच्चे थे का, तब करवाऊंगा मैं आप लोगों को। यानी ये कि जब इसका सेकंड पार्ट लेके आऊंगा ना, पापा जब बच्चे थे सेकंड पार्ट लाऊंगा, उसमें हम लोग प्रश्न उत्तर करेंगे। अभी तो हमने भाई कहानी पढ़ ली, भाई कहानी के अंदर है क्या, पूरी कहानी जान ली, ठीक है बच्चों। चलो बाय बाय, अपने दोस्तों में से शेयर करना, ठीक है, और भी दोस्तों में शेयर करना, ठीक है, वीडियो को लाइक करना, और हाँ जो क्वेश्चन पूछा है भाई उसका आंसर जरूर बताना भाई, ठीक है, उत्तर बताना मुझे, ठीक है बच्चों, बाय बाय, ठीक है। और भाई इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ और भी वीडियो की लिंक दे दी है आपकी क्लास की वीडियो की, ठीक है, हिंदी की और बाकी सब्जेक्ट की, वो भी आप देख सकते हो, रिवीजन कर सकते हो अपने हाफ ईयरली एग्जाम के लिए। और जो स्क्रीन पे जो वीडियो आई आने वाली है बच्चों दिखेगी अभी, उसको देख करके टच करके भी आप देख के भाई और भी चैप्टर के मतलब सब्जेक्ट के भी वीडियो देख सकते हो, ठीक है बच्चों। चलो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।